नमस्कार दोस्तों दोस्तों स्वागत है एक और नई वीडियो में। आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा बिहार के कैंडिडेट्स के लिए जो है ना वैकेंसी की भरमार है। एक बार और बहुत बढ़िया वैकेंसी निकाल दिया गया है। दोस्तों ये जो वैकेंसी रहेगा ये BIHAR_STATE_POWER_HOLDING_COMPANY_LIMITED यानी कि बिजली विभाग का जो वैकेंसी है ये है। ये government of Bihar undertaking department of general administration. दोस्तों ये देखिए यहाँ पे बताया हुआ है विद्युत भवन वैली रोड पटना, इसका पिन कोड दिया हुआ है क्योंकि ये विद्युत विभाग की वैकेंसी है। दोस्तों ये जो है रिक्रूटमेंट नोटिस है। रिक्रूटमेंट का मतलब होता है कि ये रोजगार के लिए नोटिस है। यहाँ पे बताया हुआ है कि online application are invited from eligible candidates for the appointment of the following post for BIHAR_STATE_POWER_HOLDING_COMPANY_LIMITED and it is subsidiary company NBPDCL, SBPDCL, BSPTCL and BSPGCL। मतलब जो है ना इसमें वैकेंसी निकाला गया है। ये बिहार में चार बिजली की बहुत बड़ी कंपनी है जो कि बिजली प्रोवाइड करती है बिहार के हर गांव, हर जिला, हर क्षेत्र में। दोस्तों यहाँ पे बताया हुआ है कि ये जो वैकेंसी रहने वाली है एम्प्लॉयमेंट नोटिस, सबसे पहले यहाँ पे बताया हुआ है कि देखिएगा सीरियल नंबर और एम्प्लॉयमेंट नोटिस बताया हुआ है कि इसका एम्प्लॉयमेंट नोटिस जो है वो जीरो वन स्लैश दो हज़ार चौबीस है। असिस्टेंट एग्जीक्यूटिव इंजीनियर का ये पोस्ट है। यहाँ पे देखिए ये किसका पोस्ट है, assistant executive engineer. Total vacancy जो है वो 40 रहने वाली है। बोला गया है कि फुल टाइम 4 इयर्स का जो है ना बीटेक चाहिए या बीई चाहिए, किसमें, तो इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में। जो यूनिवर्सिटी जो है ना एआईसीटीई से अप्रूव है उसी यूनिवर्सिटी के द्वारा। इसमें जो सिलेक्शन की प्रक्रिया है वो आपका गेट का स्कोर कार्ड होता है ना उसी के तहत आपका इसमें सिलेक्शन दिया जाएगा। इसके लिए कोई एग्जामिनेशन नहीं होगा और ना ही कोई इंटरव्यू होगा। बस अगर आपने गेट क्वालिफाई किया है तो उस गेट का जो रैंक होता है ना उसके थ्रू आपका सिलेक्शन दिया जाएगा। उसके बाद जो पोस्ट है वो है 2 नंबर में जीरो दो स्लैश दो हज़ार चौबीस, इसका एम्प्लॉयमेंट नोटिस है। इस पोस्ट का नाम है जूनियर इंजीनियर, जो है ये इलेक्ट्रिकल के लिए रहेगा क्योंकि इलेक्ट्रिकल विभाग में अगर जॉब है तो इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रीशियन के लिए ही ज़्यादा पोस्ट आएगा। जूनियर इंजीनियर के लिए 40 पोस्ट है, जिसमें बोला गया है कि फुल टाइम 3 साल का डिप्लोमा होता है वो आपको करना है, यानी कि 3 साल का पॉलिटेक्निक करना है जो कि एआईसीटीई से अप्रूव यूनिवर्सिटी है उन्हीं यूनिवर्सिटी से आपको करे मतलब किया होना चाहिए तो आप इसमें आवेदन दे सकते हैं। इसमें जो है ना एग्जाम होगा सीबीटी यानी कि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा जिसके तहत आपका सिलेक्शन होगा। उसके बाद यहाँ पे 3 नंबर और 4 नंबर में जो पोस्ट है उस पोस्ट के बारे में यहाँ पे बताया हुआ है कि देखिए ये जो पोस्ट रहने वाला है ये यहाँ पे करस्पॉन्डेंस क्लर्क और स्टोर असिस्टेंट, करस्पॉन्डेंस क्लर्क में जो है ना डेढ़ सौ पोस्ट पे वैकेंसी है और यहाँ पे स्टोर असिस्टेंट में अस्सी पोस्ट पे वैकेंसी है। इसमें बोला गया है कि किसी भी यूनिवर्सिटी से और किसी भी डिसिप्लिन से, यानी कि जो है ना आप बीए भी किए हैं तो आवेदन दे सकते हैं और बीटेक भी किए हैं तो भी आवेदन दे सकते हैं, बीएससी वाले भी आवेदन दे सकते हैं, बीकॉम वाले भी आवेदन दे सकते हैं। यानी कि नॉर्मल अगर आपने ग्रेजुएशन कर रखा है तो आप करस्पॉन्डेंस क्लर्क और स्टोर असिस्टेंट में जो है ना आवेदन दे सकते हैं। उसके बाद जो अगला पोस्ट है पांच नंबर में, ये बोला गया है कि जूनियर अकाउंटेंट क्लर्क के लिए ये पोस्ट है। जूनियर अकाउंटेंट क्लर्क में जो है ना टोटल तीन सौ वैकेंसी है, जिसमें बोला गया है कि अगर आपने कॉमर्स फील्ड से ग्रेजुएशन पास किया है तो आप इसमें आवेदन दे सकते हैं। इसमें बोला गया है कि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट देना होगा आप लोगों को इसमें सिलेक्शन लेने के लिए, या अगर करस्पॉन्डेंस क्लर्क हो गया या स्टोर असिस्टेंट हो गया या जूनियर इंजीनियर हो गया, सब में एग्जाम होगा। केवल एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट इंजीनियर में जो है ना एग्जाम नहीं होगा, केवल और केवल गेट के स्कोर कार्ड से ही आपका सिलेक्शन होगा। लेकिन दोस्तों अगर इससे भी बड़ा वैकेंसी जो है ना वो वैकेंसी है आईटीआई कैंडिडेट्स के लिए। यहाँ पे छह नंबर में जो है ना इसका एडवर्टाइजमेंट नंबर यहाँ पे इंप्लॉयमेंट नोटिस है जीरो पाँच स्लैश दो हजार चौबीस। इसमें बोला गया है कि टेक्नीशियन ग्रेड तीन के लिए जो है ना टोटल दो हज़ार पोस्ट पे वैकेंसी रहने वाला है। दोस्तों ये दो हज़ार पोस्ट ऑल ओवर बिहार के कैंडिडेट्स के लिए रखा गया है। अगर आपका घर बिहार में है या बिहार के बाहर के हैं तो भी आप आवेदन दे सकते हैं। अगर आप बिहार से बाहर से बिलोंग करते हैं तो आप लोगों को रिजर्वेशन का लाभ नहीं मिलेगा, लेकिन अगर आपका घर बिहार में पड़ता है तो आपको रिजर्वेशन मिलेगा। रिजर्वेशन और विदाउट रिजर्वेशन की अगर हम बात करें तो बिहार के कैंडिडेट्स जो अगर आप हैं तो आप S C, S T, O B C, E W S से आवेदन दे सकते हैं, लेकिन बिहार के बाहर कैंडिडेट्स वाले जो हैं वो जनरल में ही आवेदन देंगे। इसमें बोला गया है कि जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन रहने वाला है, ये बोला गया है कि आपको दसवीं क्लास पास मांगा गया है, यानी कि आप अगर टेंथ क्लास पास हैं और उसके साथ अगर आपने दो साल का आईटीआई कर रखा है इलेक्ट्रीशियन ट्रेड से और जो है ना या तो एनसीवीटी से या तो एससीवीटी से, तो भी आप आवेदन दे सकते हैं इसमें। यानी कि दसवीं के साथ साथ अगर आपने दो साल का इलेक्ट्रीशियन ट्रेड में आईटीआई कर रखा है तो आप इसमें आवेदन दे सकते हैं। इसमें भी सिलेक्शन लेने के लिए आपको सीबीटी यानी कि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट देना होगा। अब यहाँ पे अगर हम ऑनलाइन आवेदन देने की बात करें तो ये बोला गया है कि इंपॉर्टेंट डेट, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन जो इसका स्टार्ट होगा वो होगा एक अप्रैल दो हज़ार चौबीस को और लास्ट डेट इसका जो रहेगा क्लोजिंग डेट वो तीस अप्रैल दो हज़ार को। अगर इसमें आपको जो है ना आवेदन देने के लिए नोटिफिकेशन चेक करना है या एलिजिबिलिटी कंडीशन चेक करना है तो इसमें जो है ना आप जाके इसका वेबसाइट है W W W dot B S P H C L dot C O dot in पे आप जाके जो है ना चेक करेंगे। दोस्तों अभी एज क्राइटेरिया के बारे में कोई भी चर्चा नहीं किया गया है क्योंकि ये शॉर्ट नोटिफिकेशन है कि कितने साल के एज तक लोग जो है ना आवेदन दे सकते हैं किस पोस्ट में, और जो है ना इस कैटेगरी के लिए कितना रिजर्वेशन दिया जाएगा एज में, ये भी बात नहीं बताया गया है। जैसे ही फुल नोटिफिकेशन आता है तो उस पर मैं आपको एक वीडियो लेके आऊंगा और आवेदन जो है एक अप्रैल को स्टार्ट होगा तो भी मैं एक फुल वीडियो लेके आऊंगा ताकि जो है ना आप लोग उस वीडियो को देख के और अपना आवेदन दे सकें। बिहार के बिजली विभाग में जो बहुत बढ़िया वैकेंसी निकाला गया है इसमें टोटल अगर ऑल ओवर पोस्ट हम मिला के बताएं तो 2610 पोस्ट पे वैकेंसी है। ये बहुत बढ़िया वैकेंसी है। अगर आपने ग्रेजुएशन किया है तो भी आपके लिए पोस्ट है, ग्रेजुएशन कॉमर्स में किया है तो भी पोस्ट है, बीटेक करके गेट क्वालिफाई किया है तो भी पोस्ट है, डिप्लोमा इलेक्ट्रिकल से किया है तो भी पोस्ट है, और अगर आईटीआई इलेक्ट्रीशियन से किया है तो भी आपके लिए पोस्ट है। नॉर्मल इंटरमीडिएट के लिए कोई पोस्ट इसमें नहीं बताया गया है और दसवीं पास के लिए कोई पोस्ट नहीं बताया गया है। तो दोस्तों उम्मीद है कि जो बिहार के बिजली विभाग के तरफ से 2610 पोस्ट पे जो नोटिफिकेशन जारी किया गया है शॉर्ट, इस शॉर्ट नोटिफिकेशन का ऑल डिटेल्स आपको पता चल गया होगा। अगर मेरी दी हुई जानकारी आपको पसंद आता है तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए एंड ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियो के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आज के लिए बस इतना ही, मैं आपसे विदा लेना चाहूँगा। तब तक आप लोग देखते रहिए मेरा यूट्यूब चैनल formfillupkiknowledge। अगर इस बिजली विभाग की भर्ती से रिलेटेड कोई और जानकारी चाहिए तो आप लोग वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, मैं उस आपके कमेंट का रिप्लाई भी दूंगा और आपका जो भी डाउट होगा उसको क्लियर भी करूंगा। जय हिंद, जय भारत।